विश्व मानव रूहानी केंद्र ने न केवल हमीरपुर में बल्कि पूरे हिमाचल प्रदेश में संस्था के द्वारा अन्य स्वास्थ्य संस्थाओं को भी पीपीई किट्स, three mask layer, sodium hypochlorite, hand sanitizer, हैंड लिक्विड सोप दिए जा रहे हैं, जो कि इस मुश्किल घड़ी में एक बहुत ही बड़ी मदद कोरोना के खिलाफ इस जंग में लड़ रहे हमारे स्वास्थ्य कर्मियों के लिए साबित हो रही है। आज ही ये किट्स हमीरपुर मेडिकल कॉलेज के अलावा सिविल हॉस्पिटल नादौन और ज्वालाजी को भी भेंट की गई हैं। डॉक्टर पुष्पेंद्र वर्मा ने बताया कि आगे भी संस्थान की तरफ से पूरे प्रदेश के स्वास्थ्य संस्थानों की पूरी तरह से मदद करने की कोशिश की जाएगी। उन्होंने सभी सदस्यों का आभार जताया जिन्होंने इस खेप को इतनी मेहनत के साथ हमीरपुर मेडिकल कॉलेज में पहुँचाया है।
जी, इसमें जो मिशन है, विश्व में रूहानियत फैले और मानवता सुरक्षित रहे, ये विश्व मानव रूहानी केंद्र का जो है एक मिशन है। और इस मिशन के तहत जब हमसे पूछा गया, हम इस संस्था से कई सालों से जुड़े हुए हैं, पूछा गया हमारे से कि हम कैसे मदद कर सकते हैं इस महामारी के समय में, तो हमने ये सुझाव दिया कि जो हमारे कोरोना वॉरियर्स हैं उनके लिए हम पीपीई किट्स, surgical mask, hand sanitizer और लिक्विड सोप जो है वो दे सकते हैं। और इसी कड़ी में आज हमारी टीम, जिसमें पंकज डोगरा जी, अरुण शर्मा जी और राजेश पठानिया जी आए हैं, आज हमने ये एक हज़ार सर्जिकल मास्क, चालीस पीपीई किट्स, एक सौ तीस लीटर सोडियम हाइपोक्लोराइट और 500 एम एल सैनिटाइज़र की 200 बोतलें और 500 एम एल की लिक्विड सोप की 100 बोतलें जो हैं आज यहाँ पे हमीरपुर मेडिकल कॉलेज को मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर अनिल वर्मा और एसएमओ डॉक्टर रमेश चौहान जी को हैंडओवर करी हैं। इसके अलावा सुबह हमने सिविल हॉस्पिटल नादौन और सिविल हॉस्पिटल ज्वालाजी को भी यही सुविधाएँ जो हैं वो सुबह प्रदान करी थी। और ये जो हमारा विश्व रूहानी केंद्र है, ये आगे भी इसी तरह से जो है प्रदेश के सभी स्वास्थ्य संस्थानों की मदद करेगा, ताकि हमारे कोरोना वॉरियर जो हमारे फ्रंट लाइन के जो सोल्जर हैं वो इस लड़ाई को जो है वो जीतें। क्यों और इसके साथ ही आज मैं लोगों से भी ये अपील करता हूँ कि अभी जो है कोरोना से जंग की शुरुआत हुई है, अभी हमने इसको जीता नहीं है, तो लॉकडाउन का अच्छे से पालन करें, फिजिकल डिस्टेंसिंग को अच्छे से मेंटेन करें और इसके अलावा जो एहतियात सरकार ने आपको समय समय पर हाथ धोना, आ, कैसे चीज़ों को सैनिटाइज़ करना, उसका पूरा ध्यान रखें, क्योंकि अभी जंग की शुरुआत हुई है, अभी हमने इसको जीतना है।